Hello all, welcome to JSG ECONOMICS class. This is my lecture 8 on theory of consumer behavior. इसमें मैं आपको बताऊँगी application and uses of indifference curve. तो थ्री मेन यूजेस मैं आपको इसके बताऊँगी जो एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है और अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो फर्स्ट, ये मैं पहले ही बता चुकी हूँ कि जो Indifference Curve की जो टेक्निक है it was firstly used by Edgeworth, लेकिन चूँकि उन्होंने इसे डिमांड कर्व को डिराइव नहीं किया था इसलिए जो है हम Indifference Curve के साथ प्रोफेसर जे आर हिक्स का नाम जोड़ते हैं, क्योंकि जे आर हिक्स ने Indifference Curve से डिमांड कर्व को डिराइव किया था। लेकिन एजवर्थ ने ये जो टेक्निक थी Indifference Curve वाली, उसका यूज उन्होंने किया था ये जानने के लिए कि टू इंडिविजुअल्स के बीच अगर टू गुड्स का एक्सचेंज होता है, यानी बार्टर सिस्टम जहाँ गुड्स का एक्सचेंज हो रहा है, ऐसे में कैसे दोनों इंडिविजुअल्स को फायदा हो सकता है या फिर एक की कंडीशन बेटर ऑफ हो सकती है दूसरे की वर्स ऑफ के बिना। ठीक है, तो जो फर्स्ट इसका यूज या एप्लीकेशन है उसके लिए देखिए mutual advantage of exchange between two individuals of two goods. तो एक, आपको मैं बताती हूँ, इसमें टू इंडिविजुअल्स लिए गए हैं, suppose person A person B, और दोनों का इंडिफरेंस मैप बनाया गया है। इंडिफरेंस मैप क्या होता है ये मैं आपको बता चुकी हूँ कि एक Indifference Curve जिसमें, uh, which shows more than one indifference curve is known as indifference map. तो इसमें पर्सन ए का इंडिफरेंस मैप बनाना है, पर्सन बी का इंडिफरेंस मैप बनाना है, लेकिन जो पर्सन ए का इंडिफरेंस मैप बनेगा ठीक उसी के अपोजिट पर्सन बी का इंडिफरेंस मैप बनेगा। इसके लिए आप क्या करिए, पहले ये एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस बना लीजिए पर्सन ए का, फिर पर्सन बी का बनाने के लिए इसी को 180 डिग्री एंगल पे, अ, पलट दीजिए। तो ऐसे में देखिए यहाँ पर एक्स गुड है पर्सन ए और यहाँ पे वाई गुड है फॉर पर्सन ए। यहाँ पे ओ, ओ एक्स ये एक्सिस बन जाएगा पर्सन बी के लिए, ओ वाई ए वाई बन जाएगा, ये पर्सन बी का है, एक्स एंड वाई। ठीक है, अब आपको मैं ग्राफ से समझाने की कोशिश करती हूँ। यहाँ A one, A two, A three, A four, A five, ऐसे फाइव Indifference Curve लिए गए हैं पर्सन ए के। तो जैसे जैसे वो मूव ऑन करता है ऊपर की तरफ, उसका क्या है, सेटिस्फेक्शन लेवल बढ़ता जाता है, क्योंकि higher indifference curve shows the higher level of satisfaction. इसी तरह से जो पर्सन बी है उसका Indifference Curve B one, B two, B three, B four और बी फाइव इस तरह से मूव ऑन करता है। और जैसे जैसे वो बी वन से बी टू, बी टू से बी थ्री, बी थ्री से बी फोर और बी फोर से बी फाइव पे आता है, वैसे वैसे उसका सेटिस्फेक्शन लेवल बढ़ता चला जाता है। ठीक है, सपोज जो इनिशियल कंडीशन में पर्सन ए एक्स की ओ एक्स ए, यूनिट्स को, यूनिट्स उसके पास है और वाई की ओ वाई ए, यानी कि हम देख सकते हैं एक्स उसके पास ज्यादा है, वाई कम है। इधर हम देखते हैं जो पर्सन बी है उसके पास एक्स गुड कम है, यानी ओ एक्स बी इसका गुड कम है उसके पास और वाई ज्यादा है, ओ वाई बी।
अगर जो है पर्सन ए एक्स थोड़ा सा वाई को दे दे और उसके बदले में एक्स थोड़ा सा बी को दे दे और बी बी पर्सन से वाई थोड़ा सा ले ले तो कैसे दोनों एक बेटर ऑफ़ कंडीशन में पहुँच सकते हैं या एक बेटर ऑफ़ हो सकता है दूसरे को वर्स ऑफ़ के बिना, यानी दूसरे की कंडीशन में कोई चेंज ना आए, जबकि पहला बेटर ऑफ़ हो जाए। ठीक है, इसी को जानने के लिए इस एजवर्थ बॉक्स को बनाया जाता है। एजवर्थ ने दिया था इसलिए इसको एजवर्थ बॉक्स कहा जाता है। अब देखिए जो इनके इंटरसेक्स पॉइंट्स है, जहाँ पर पर्सन ए का Indifference Curve और पर्सन बी का Indifference Curve आपस में एक दूसरे को टच कर रहा है, उसको अगर हम एक कर्व से जोड़ देते हैं तो वही हमारा कहलाता है कॉन्ट्रैक्ट कर्व। ठीक है, इस कॉन्ट्रैक्ट कर्व पर या तो दोनों की कंडीशन बेटर ऑफ होगी या फिर एक की बेटर ऑफ होगी दूसरे को वर्स ऑफ किए बिना। बाद में इसको परेटो ने भी वेलफेयर ECONOMICS में इसको यूज किया था पेरेटो ऑप्टिमलिटी को बताने के लिए, और इसी को पेरेटो ऑप्टिमल पॉइंट्स भी कहा जाता है। आप देखिए, मैंने कहा था, जैसे मैंने इनिशियल कंडीशन मैंने बताई, ये पॉइंट ई है जहाँ पर उसके ए पर्सन के पास एक्स की ओ एक्स ए और वाई की ओ वाई ए क्वांटिटी है। अगर ये दोनों आपस में एक्सचेंज करते हैं और इस पॉइंट से ई पॉइंट से पॉइंट, ये देखिए जैसे आपको दिख रहा होगा, पॉइंट डी पर अगर पहुँचते हैं तो हम देखते हैं कि ये जो कर्व है यानी बी की पोजीशन तो सेम है, बी टू बी टू पे ही है, लेकिन ए क्या हुआ, ए फोर पे पहुँच गया, जो कि ए टू पे था पर्सन, वो कहाँ पहुँच गया, ए फोर पे पहुँच गया। तो ए फोर ए टू से ज्यादा हायर Indifference Curve पर है, इसलिए ये हायर लेवल ऑफ सेटिस्फेक्शन को दिखाता है। यानी कि अगर पॉइंट डी पर मूव ऑन करते हैं, वो इतना एक्सचेंज करते हैं कि पॉइंट डी पर आ जाए, तो यहाँ पर ए की कंडीशन बेटर ऑफ हो जाती है, जबकि बी की कंडीशन में कोई चेंज नहीं होता, बी सेम Indifference Curve पे बना रहता है। ठीक इसी तरह पॉइंट हम बी को ले लें, क्योंकि यहाँ पे भी एक दूसरे को टच कर रहे हैं, टचिंग पॉइंट्स को ही हमें लेना है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर जो मार्जिनल रेट ऑफ सब्स्टिट्यूशन है वो पर्सन ए और पर्सन बी का आपस में बराबर होता है। आपको ये सब मैं पहले बता चुकी हूँ कि Indifference Curve का जो स्लोप होता है वही मार्जिनल रेट ऑफ सब्स्टिट्यूशन कहलाता है, और इसको निकालने के लिए इसे टच करते हुए एक लाइन खींची जाती है। तो ये सब आप करेंगे तो आपको पता लग जाएगा कि इनके टचिंग पॉइंट्स पे जो एमआरएस ए पर्सन का है, एमआरएस बी पर्सन के गुड्स के बराबर हो जाता है। तो मार्जिनल रेट ऑफ सब्स्टिट्यूशन जब दोनों गुड्स के एक्सचेंज के आपस में बराबर हो जाते हैं तो वहाँ पर वो इक्विलिब्रियम की पोजीशन पे होता है। ठीक है, अगर हम इस पॉइंट की बात करें बी पर, तो हम देखते हैं कि जब ए टू से वो मूव करते हैं बी पर गुड्स का एक्सचेंज करके, तो बी तो बेटर ऑफ कंडीशन पे पहुँच जाता है क्योंकि बी टू से बी बी फोर पे पहुँच जाता है, जबकि ए टू पे ही ए बना रहता है, पर्सन ए ए टू पे ही बना रहता है, यानी पर्सन ए के पर्सन ए सेम कंडीशन में रहता है, लेकिन बी अपनी बेटर ऑफ कंडीशन पहुँच जाता है, उसकी कंडीशन और बेटर हो जाती है क्योंकि वो हायर Indifference Curve पे पहुँच जाता है। अब हम पॉइंट सी को लेते हैं जहाँ पर ये दोनों इंटरसेक्ट कर रहे हैं। यहाँ पर हम देखते हैं कि इस पॉइंट पे दोनों की ही कंडीशन इसके प्रीवियस कंडीशन से बेटर हो जाती है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे इससे आप देखिए, जब यहाँ पे मूव ऑन करते हैं, दोनों इतना गुड्स के एक्सचेंज करते हैं कि इस पॉइंट पे पहुँच जाए, तो B three B B two से बी थ्री पे पहुँच जाता है और ए ए टू से ए थ्री पे पहुँच जाता है। यानी दोनों ही हायर Indifference Curve पर पहुँच जाते हैं और दोनों का ही सेटिस्फेक्शन बढ़ जाता है। तो ये जो पूरा शेडेड एरिया हम आपको दिखा रहे हैं, इसमें कंज्यूमर कहीं पे भी हो सकता है और इसमें या तो एक बेटर ऑफ होगा, दूसरा वर्स ऑफ नहीं होगा और या तो दोनों ही बेटर ऑफ कंडीशन पे पहुँच जाते हैं। इसी को कहा जाता है कि जब दोनों, दो पर्सन्स के बीच में, दो इंडिविजुअल्स के बीच में गुड्स का एक्सचेंज होता है तो किस तरह से वो बेटर ऑफ कंडीशन पे पहुँचते हैं। और दोनों के बीच जो एक्सचेंज होगा वो भी इन्हीं पॉइंट्स पे होगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पर मार्जिनल रेट ऑफ सब्स्टिट्यूशन आपस में एक दूसरे के बराबर होता है। I hope आपको समझ में आ गया होगा। कोई कंफ्यूजन हो तो प्लीज कमेंट बॉक्स में जरूर डालिएगा। दूसरा अब हम आपको बताएँगे सब्सिडीज वर्सेस ग्रांट। बेसिकली आपको पता है सब्सिडीज, गवर्नमेंट सब्सिडीज देती है तो उसका क्या फायदा या नुकसान है, और अगर वो सब्सिडीज ना देकर, सब्सिडीज क्या होती है ये भी हम आपको बताएँगे, सब्सिडीज ना देकर ग्रांट देती है तो उसका क्या फायदा और नुकसान है, इसको देखने के लिए भी Indifference Curve का यूज किया जाता है। तो सेकेंड जो इसका यूजेस है वो सब्सिडीज को देखने के लिए या ग्रांट को देखने के लिए किया जाता है। इसमें आप देखिए जो अब हम, अ, अज्यूम कर रहे हैं जो प्रीवियस प्राइस लाइन है वो पीएल है, जो कि गुड्स की प्राइजेस एंड जो इनकम होती है उन सबको लेकर बनाई जाती है, ठीक है। उसके बाद जब वो एक्स गुड को पर सब्सिडी देती है, सब्सिडीज का मतलब ये होता है कि गवर्नमेंट उसका, अ, उसको, अ, उसका कम प्राइस कंज्यूमर से लेती है और जो भी, अ, कम लेती है वो अपने पास से देती है, यानी कि क-, कंज्यूमर के लिए उस गुड की प्राइस कम हो जाती है। फॉर एग्जाम्पल सिलेंडर पे गवर्नमेंट सब्सिडीज देती थी, जिसकी वजह से जो पुअर पर्सन थे उनके लिए वो गैस सिलेंडर सस्ता हो जाता था, ठीक है। अब क्या कर रही है गवर्नमेंट, वो सब्सिडी, अ, गुड्स के, अ, गुड्स की प्राइसेस को कम करके नहीं कर रही है, बल्कि उतने के बराबर वो इनकम उनके, अ, अकाउंट में डाल, डलवा देती है। तो अकाउंट में डलवाना ज्यादा अच्छा है या फिर उनको गुड्स पे सब्सिडीज देना ज्यादा अच्छा है, इसको, इसको जानने के लिए भी Indifference Curve का यूज किया जाता है। तो मैंने बताया कि जो प्रीवियस प्राइस लाइन है वो मेरी पीएल है, जब सब्सिडीज गवर्नमेंट देती है तो प्राइस लाइन चेंज होकर पीएल वन हो जाती है। क्यों? क्योंकि अब जो है एक्स गुड सस्ती हो जाएगी कंज्यूमर के लिए, ऐसे में वो उसकी ज्यादा क्वांटिटी को कंज्यूम करेगा। सपोज वो यहाँ पे कहीं पे Indifference Curve पे था, वो हायर Indifference Curve पे पहुँच जाता है और आईसी पे, अ, इक्विलिब्रियम की पोजीशन पे हो जाता है। और इसमें वो जो पे-, वो कंज्यूम कितना कर रहा है, वो एक्स क्वांटिटी को कंज्यूम कर रहा है, ठीक है। I hope आपको समझ में आ रहा होगा। अब क्या करती है गवर्नमेंट, सब्सिडीज देने के बजाय गवर्नमेंट ग्रांट दे देती है, मतलब मनी इनकम उतना उन-, उसको दे देती है। यहाँ पर सब्सिडीज वो कितना दे रही थी, तो आप देखिएगा जब इस पॉइंट को आप ले जाएँगे यहाँ से तो ये प्रीवियस लाइन को जहाँ पे टच कर रहा होगा, यानी केटी के बराबर सब्सिडीज उसको, उसको दे रही थी, जिसकी वजह से कंजम्पशन ऑफ गुड्स बढ़ जाता है। लेकिन अगर ये इतनी ही इनकम, ये केटी के बराबर ही इनकम, मनी इनकम ये कंज्यूमर के खाते में डाल देती है, कंज्यूमर को दे देती है, यानी सब्सिडीज ना देकर वो उतना पैसा कंज्यूमर को दे देती है। तो जो इनकम लाइन हमारी ये प्राइस लाइन चेंज होकर क्या होती है, चेंज होकर इस तरह से हो जाती है। इस प्राइस लाइन को बनाने के लिए हम पहली बात तो जो जितना वो सब्सिडी दे रही थी उतने के बराबर ही इनकम वो देगी, तो हम इसके पैरेलल जो लाइन खींचेंगे वो Indifference Curve जो सब्सिडीज के बाद जो Indifference Curve हमारा था उसको कट करते हुए जाना चाहिए, तभी ये दोनों आपस में बराबर अमाउंट आएगा। तो हम देखते हैं पॉइंट ई पर ये आपस में एक दूसरे को कट कर रहे हैं, ठीक है। तो जो प्री, जो न्यू मेरी प्राइस लाइन बनेगी वो पी एल जो प्रीवियस प्राइस लाइन है उसके एकदम पैरेलल बनेगी। और इस पे हम देखते हैं कि जो इक्विलिब्रियम की पोजीशन पे कंज्यूमर पहुँचता है वो यहाँ पर ई थ्री पॉइंट पे पहुँचता है, यानी कि वो हायर Indifference Curve पर आईसी वन पर पहुँच जाता है। आईसी वन आईसी से हायर है, इसका मतलब कंजम्पशन क्या कंज्यूमर को हायर सेटिस्फेक्शन मिलता है। ऐसे में लेकिन आप देखिए कि जो वो पहले कंज्यूम कर रहा था गुड्स सब्सिडीज के बाद वो X O X quantity consume कर रहा था, लेकिन जब उसको ग्रांट मिलता है तो वो ओ एक्स टू यानी पहले से कम क्वांटिटी को कंज्यूम करता है। इसका रीजन ये है कि ये अब कंज्यूमर के ऊपर डिपेंड करेगा कि वो उस इनकम को किस तरह से खर्च करे, क्योंकि एक्स गुड पे जो सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट था वो तब लागू हो रहा था जब वो गुड्स सस्ती हो गई थी, लेकिन अब वो गुड्स के रेट में कोई चेंजेस नहीं हुआ, बस की बर, बल्कि उसकी इनकम बढ़ गई है। तो इनकम बढ़ने की वजह से अब बिल्कुल जरूरी नहीं है कि वो एक्स की ही ज्यादा क्वांटिटी को कंज्यूम करे, हो सकता है वो दूसरी गुड की ज्यादा डिमांड करे। तो इस तरह से जो सब्सिडीज होती हैं, सब्सिडी वर्सेस ग्रांट पूछा जाता है, तो ग्रांट मिलने से कंज्यूमर हायर Indifference Curve पर पहुँचता है, जिससे उसका सेटिस्फेक्शन का लेवल बढ़ जाता है। ठीक है, यहाँ पे हमने मनी इनकम और सब्सिडीज को दिखाया था और यहाँ पे हमने गुड एक्स को दिखाया था। I hope आपको समझ में आ गया होगा। कोई कंफ्यूजन हो तो प्लीज आप कमेंट बॉक्स में जरूर डालिएगा। Now we move on the third use of the Indifference Curve, direct versus indirect tax. अब गवर्नमेंट ये देखती है कि उसको डायरेक्ट टैक्स लगाने से ज्यादा, आ, मतलब डायरेक्ट टैक्स और इनडायरेक्ट टैक्स अगर उनसे दोनों से उसको सेम अमाउंट मिल रहा है तो उसको कौन सा टैक्स लगाना चाहिए जिससे कंज्यूमर के सेटिस्फेक्शन में कम से कम कमी आए। ऐसा देखने के लिए भी Indifference Curve का यूज किया जाता है। सपोज हमारी प्रीवियस जो प्राइस लाइन है वो पी एल वन है, पी एल वन पर वो आई सी थ्री पर कहीं पे इक्विलिब्रियम की पोजीशन पे था। ठीक है, अब हम देखते हैं I C three sorry E point पे अगर उसको टच कर रही थी तो ई पॉइंट पे वो इक्विलिब्रियम की पोजीशन पे था। अब गवर्नमेंट क्या करती है, इनडायरेक्ट टैक्सेस लगाती है। इनडायरेक्ट टैक्सेस का मतलब क्या है, वो जैसे गुड्स पे टैक्स लगा देती है, गुड्स को महँगी कर देती है। तो गुड्स महँगी हो गई टैक्सेस की वजह से, जिससे कि अब प्राइस लाइन चेंज होकर हमारी पीएल हो जाती है। पीएल होने की वजह से वो क्या होता है, अब उस गुड की कम क्वांटिटी को कंज्यूम करता है, क्योंकि जो Indifference Curve है वो नीचे आ जाता है, वो कहीं पे आईसी वन पर, आईसी वन उसको ई वन पे टच करता है, यहाँ पर इक्विलिब्रियम की पोजीशन पे कंज्यूमर होता है जो कि आईसी थ्री से नीचे है, जिसका मतलब कंज्यूमर को के सेटिस्फेक्शन में कमी आती है। और ये ऑब्वियस भी है क्योंकि जब टैक्स लगते हैं तो उसकी वजह से क्या है, अब क्वांटिटी गुड्स महँगी हो जाती हैं, गुड्स महँगी होने की वजह से उसका कम कंजम्पशन होता है और कम कंजम्पशन कम सेटिस्फेक्शन लेवल को दिखाता है। यानी कि वो कितना टैक्स दे रहा है, पी एम के बराबर, पी एम के बराबर वो पे कर रहा है टैक्स को, पीएम के बराबर, जिसका कि पहले वो कितना दे रहा था, वो टीएम अमाउंट देकर इस गुड को ले ले रहा था, अब इत, इतने ही गुड के लिए क्या कर रहा है, पीएम अमाउंट दे रहा है। यानी कि ये जो पीटी है ये है, सॉरी पहले वो, ये अब पी एम, पीएम जो है वो ओ एन क्वांटिटी के लिए पीएम अमाउंट वो पे कर रहा है, ठीक है। इसमें जो ये है वो इनडायरेक्ट टैक्सेस हैं, के ई वन या टीएम जो आप कहेंगे वो इनडायरेक्ट टैक्सेस है, यानी इतने के बराबर जो अमाउंट है वो इनडायरेक्ट टैक्सेस के रूप में गवर्नमेंट को मिल जा रही है। अब अगर ये इनडायरेक्ट टैक्सेस से जितनी इनकम मिल रही है इतनी ही इनकम अगर उसको वो डायरेक्ट टैक्स से लेना चाहे तो हमारी प्राइस लाइन चेंज हो जाएगी और प्राइस लाइन चेंज होकर हमारी ये देखिए ये बन गई A B, A B price line हो जाएगी, जिसको हम कुछ इस तरह से खींचेंगे जो कि एक तो पैरेलल बननी चाहिए पी एल वन के, और इस तरह से खींचेंगे जो आई सी वन के ई वन पॉइंट से होकर निकले, तभी ये अमाउंट सेम आएगा। के ई वन जो कि हमारा इनडायरेक्ट टैक्सेस का अमाउंट है, डायरेक्ट टैक्सेस में सेम अमाउंट लेने के लिए ये तभी बराबर आएगा जब ये ई वन पॉइंट से होकर गुजरे। जब ये ई वन, चूँकि यहाँ पर सेटिस्फेक्शन इसलिए नहीं हो, हो सकता है क्योंकि प्राइस लाइन आईसी को टच करनी चाहिए ना कि इंटरसेक्ट करनी चाहिए, और यहाँ पे ये इंटरसेक्ट कर रही है, तो हम देखते हैं कि वो ई टू पॉइंट पे कहीं पे इक्विलिब्रियम की पोजीशन पे होगा, और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि वो आईसी टू पर है, यानी कि टैक्सेस लगने की वजह से, इनडायरेक्ट टैक्सेस लगने की वजह से वो आईसी वन पर था जो कि डायरेक्ट टैक्सेस की वजह से आईसी टू पर पहुँच जाता है, तो इससे बेटर ऑफ कंडीशन होती है। हालाँकि टैक्सेस नहीं लगने पर आईसी थ्री पर था, टैक्सेस लगने से उसके कंज्यूमर के जो है, कंज्यूमर का सेटिस्फेक्शन है वो कम होता है, लेकिन डायरेक्ट टैक्सेस की अपेक्षा इनडायरेक्ट टैक्सेस में उसके सेटिस्फेक्शन में ज्यादा कमी आती है। I hope आपको समझ में आ गया होगा, कोई कंफ्यूजन हो तो जरूर पूछिएगा। ये तीनों ही एप्लीकेशन Indifference Curve के बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट मैं आगे आ, सबसे पहले जो चीजें थोड़ी पहले ही छूट गई हैं, मार्जिनल यूटिलिटी और टो, टोटल यूटिलिटी का जो रिलेशनशिप है उसको नहीं बताया है, कंज्यूमर सरप्लस है उसके बारे में ज्यादा नहीं बताया है, तो नेक्स्ट लेक्चर में मैं उसको कवर करूँगी। उसके बाद जो मेरे पास रिक्वेस्ट आई है कि मैं एमसीक्यू क्वेश्चंस बना के आपसे पूछूँ, वो मैं पूछूँगी और फिर मैं मूव ऑन करूँगी नेक्स्ट यूनिट पे जो है production and cost. Thank you so much.